Hello everybody, welcome to your own channel study tutorial. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं जो हमारा class10th का चैप्टर चल रहा था 8th introductiontotrignonmetry, आज उसकी हम एक्सरसाइज करने लगे हैं आपकी 8.2। ठीक है, 8.1 मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दी है, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगी, उस वीडियो को जाकर वॉच कर लीजिएगा। ठीक है, बाकी आज की वीडियो में हम करने वाले हैं आपकी exercise 8.2 कंप्लीट करवाऊंगी मैं आपको 8.2 एक्सरसाइज। ठीक है, अब देखिए इसमें आपको बोल रखा उन्होंने फर्स्ट सम में इवेल्युएट करना है आपको sine 60 degree cos 30 degree plus sine 30 degree into cos 60 degree. ठीक है, अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक का जो टेबल होता है, ठीक है, जिसमें कि सारी की सारी वैल्यूज़ होती हैं, आपकी साइन की वैल्यू कितनी है, कॉस 30 की वैल्यू कितनी है, सारा का सारा टेबल जो है वो मैंने आपको अच्छे से 13 मिनट की वीडियो में बता रखा है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक दे दूंगी, अगर आप उस टेबल के साथ ट्रिक सीखना चाहते हो कि कैसे आपको डायरेक्टली पता चल जाता है कि साइन 60 की वैल्यू कितनी है, कॉस 60 की वैल्यू कितनी है, या बाकी सारी ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ क्या क्या हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, बाकी इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जब भी सम की स्टार्टिंग करनी होती है ना तो आपको लिखना पड़ता है एक साइड के ऊपर क्या आपकी साइन 60 की वैल्यू कितनी है, आपकी कॉस 30 की वैल्यू कितनी है, आपकी साइन 30 की वैल्यू कितनी है, कॉस 60 की वैल्यू कितनी है। ठीक है, बाकी आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ स्टूडेंट क्या करेंगे पूरा का पूरा टेबल बनाने बैठ जाएंगे। ठीक है, ऐसा पूरा का पूरा वो टेबल क्या करेंगे, फॉर्म करेंगे। ठीक है, इधर साइन लिखेंगे, ठीक है, इधर नीचे फिर वो कॉस लिखेंगे, देन फिर वो इधर टेन लिखेंगे, देन इधर इधर आपका जीरो आ जाएगा। ठीक है, देन आपका 45 आ जाएगा, ऐसा करके वो सारा लिखना पड़ेगा उनको। ठीक है, बट अगर आप उस वीडियो को देख लोगे ना तो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा कि साइन 60 की वैल्यू जो होती है वो आपकी क्या होती है, root three by two. Cos thirty की वैल्यू कितनी होती है, root three by two. Sine thirty कितना होता है, वन बाई टू। कॉस 60 कितना होता है, वन बाई टू। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सारी की सारी वैल्यूज आपको पता चल गई। जो आपकी गिवन स्टेटमेंट है, कौन सी आपके पास स्टेटमेंट है, आपके पास स्टेटमेंट ये वाली है ना। ठीक है, इसमें अपनी सारी की सारी वैल्यूज़ को क्या कर देना है, अपनी सारी की सारी वैल्यूज़ को पुट कर देना है। ठीक है, ये सारी की सारी वैल्यूज़ को जब आपने यहाँ पर सब्सटीट्यूट करा, क्या करा, जब आपने यहाँ पर इसको सब्सटीट्यूट करा तो आपके पास क्या बना, root three by two into root three by two plus one by two into one by two. ठीक है, अब ये तो मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, क्या फिर एक बार मैं बता देती हूँ आपको वो वाला कॉन्सेप्ट। अगर आपका रूट ए इंटू आपका रूट ए है वो किसके इक्वल आएगा बेटा, ए के इक्वल आएगा। ठीक है, जैसे आपका क्या है ऊपर रूट थ्री इंटू आपका रूट थ्री है तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, डायरेक्टली 3 के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, इसीलिए आपका ऊपर क्या आ गया, ऊपर आपका बच गया यहाँ पर 3 एंड नीचे क्या है 2 को अगर आप 2 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आपके पास आ जाएगा, 4 आ जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या लिख दोगे, 4 लिख दोगे। फिर आप वन बाई टू को जब वन बाई टू के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वो आपका क्या आ जाएगा, वन बाई फोर आ जाएगा, उसको आप यहाँ पर लिख दोगे। जब आप दोनों का आपने देखा कि दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, दोनों का तो सेम है। ठीक है, सेम है दोनों का, तो नीचे 4 आ गया। जब आप 3 में 1 को ऐड करोगे तो आपके पास 4 आ जाएगा, 4 को 4 के साथ डिवाइड करोगे तो वो कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। ठीक है, so 1 is your required answer. अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिए। बाकी मैं आपको बताती हूँ इसका पार्ट नंबर 2 कैसा है। ठीक है, पार्ट नंबर 2 और भी ज़्यादा ईजी है। ठीक है, देखिए क्या देखा आपको, 2 tan square forty five degree plus आपका cos square thirty degree minus आपका साइन स्क्वायर 60 डिग्री।
अगेन देखिए सारी की सारी वैल्यूज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, एज we know, जैसे कि हमें पता है, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको जो टेबल बता रखा है, अगर आप उस वीडियो को पूरा देखते हो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा कि टेन फोर्टी फाइव क्या होता है, वन होता है, साइन सिक्सटी क्या होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, नहीं तो आपको पूरा टेबल फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। अब आपने क्या लिखा, आपने जो जो वैल्यूज़ आपको देखी यहाँ पर थ्री वैल्यूज़ आपको चाहिए, आपने उनके लिए क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा कि आपके पास सारी की सारी वैल्यूज़ हैं, बस आपको डायरेक्टली क्या करनी है, वैल्यूज़ को पुट्टी तो करना है, सब्सटीट्यूट ही तो करना है, ठीक है। अब आपने क्या करा, स्टेटमेंट जो आपको दे रखी थी, ठीक है, फिर से मैंने उसका सोल्यूशन ही बताया है आपको यहाँ पर, इसीलिए मैंने यहाँ पर पार्ट टू लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको पता है कि जो टेन फोर्टी फाइव है, जैसे कि मैंने पीछे आपको बताया that is equal to one, उसकी वैल्यू यहाँ पर वन लिखी, आपको यहाँ पर दे रखा है what, tan square forty five degree, ठीक है, तो वो भी क्या हो जाएगा बेटा, वन ही हो जाएगा, क्योंकि वन का स्क्वायर करोगे तो वन के ही इक्वल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या आ गया, tan square forty five degree equal to one square आ गया, ठीक है। अब कॉस स्क्वायर आपका थर्टी डिग्री है, पीछे निकाल कर आए हैं, रूट थ्री बाई टू है, उसका स्क्वायर हो जाएगा, साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री है, उसका स्क्वायर हो जाएगा रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर, ठीक है। अब आपने टू को जब वन के साथ मल्टीप्लाई करा, that is quite easy, two ही आ जाएगा आपके पास, ठीक है। जब आपने क्या करा, जब आपने रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर करा, जब आपने रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर करा, तो क्या आ गया, वो आपके पास बचा थ्री बाई फोर, ठीक है। क्यों? Because जब आप रूट ए को रूट ए के साथ मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास क्या बचता है, ओनली ए, ठीक है। हम हमने क्या करा, हमने रूट थ्री को मल्टीप्लाई करा था रूट थ्री के साथ, हमने क्या करा था, हमने रूट थ्री को रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई करा था तो हमारा क्या बचा, थ्री बचा, ठीक है। नीचे वाला क्या था, टू को टू के साथ मल्टीप्लाई करा तो क्या बचा, नीचे फोर बचा, ओके। अब आपने एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है, आपने देखा एक टर्म पॉजिटिव किया, एक टर्म नेगेटिव किया, तो सीधी की सीधी कैंसिल हो रही है। आंसर क्या आपके पास आ गया, आंसर आपके पास डायरेक्टली आ गया टू, ठीक है। बेटा स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका ले लीजिए आप, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ आपका इसका पार्ट नंबर थ्री, ये भी काफ़ी ईजी है। देखिए क्या है, सबसे पहले आपको दे रखा ऊपर cos forty five degree, secant thirty degree plus आपका कोसेकेंड थर्टी डिग्री है, ठीक है। अब ये वाली वैल्यूज़ अगेन वही चीज़ आएगा आपका कि एज we know, जैसे कि हमें ये चीज़ पता है, ठीक है, हमें ये चीज़ पता है क्योंकि मैंने आपको टेबल में बता रखी है कि कॉस फोर्टी फाइव डिग्री किसके इक्वल होता है one by root two, secant thirty degree किसके इक्वल होता है two by root three, and आपका कोसेकेंड थर्टी डिग्री किसके इक्वल होता है टू के। कुछ नहीं करना, सारी की सारी वैल्यूज़ को आपने जो भी आपके पास स्टेटमेंट है यहाँ पर आपने सब्सटीट्यूट कर दी। मैंने बेटा एक एक स्टेप आपके लिए अच्छे से बता रखा है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी लाइक और शेयर करना ये आपका काम है, ठीक है। अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक शेयर करना आपका काम है, ओके। देखिए क्या है, वन बाई रूट टू जो है वो ऊपर ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। नीचे आपका क्या है, मैं अलग अलग मार्कर यूज़ कर रही हूँ ताकि आपको ना कन्फ्यूज़न रह जाए कहीं। अब नीचे ये है आपके पास टू रूट थ्री प्लस आपका है टू, ठीक है, ओके, ठीक है। आपके पास क्या है टू के नीचे आपके पास क्या है रूट थ्री है प्लस आपका क्या है टू है, ठीक है। आपने क्या करा, आपने सीधा इसको कर दिया क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आपके पास क्या बचा टू प्लस आपका क्या आ गया आपका आ गया टू रूट थ्री, ठीक है। और नीचे आपका डिनोमिनेटर के में क्या बच गया, नीचे आपका डिनोमिनेटर में बच गया रूट थ्री, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट देखिए आपने नेक्स्ट क्या करा। जब आपके पास ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट बचा तो आप ऐसे कर सकते हो ना कि वो चीज़ नीचे वाली जो है वो ऊपर चली जाती है आपकी, ठीक है, रेसिप्रोकल हो जाती है ऊपर जाकर, तो आपके पास ये वाला कॉन्सेप्ट आ गया। अब ये वाला स्टेप कुछ नहीं है, बस आपने रूट टू को लिखा और साथ में इसको लिख दिया टू प्लस आपका टू रूट थ्री आ गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। देन आपने क्या करा, देन आपने ऐसा कर दिया कि इन दोनों को आपने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। जब आपने अंदर मल्टीप्लाई करा ब्रैकेट्स को तो आपके पास बचा टू रूट टू प्लस जब आपने देन उसके बाद वाले रूट टू को मल्टीप्लाई करा किसके साथ, टू रूट थ्री के साथ, ठीक है, तो वो आपके पास क्या बचा टू रूट टू एंड आपका रूट थ्री, उसको आपने यहाँ पर लिख दिया। ओके, यहाँ तक का थ्री के थ्री स्टेप्स आपके क्लियर हो चुके हैं। उसके बाद वाला स्टेप यहाँ पर आइए, आपने देखा कि यहाँ पर भी क्या है टू रूट टू है, यहाँ पर भी क्या है टू रूट टू है, इट मीन्स मैं इसको कॉमन निकाल सकती हूँ, ठीक है। आपने कॉमन निकाल दिया किसको, आपने कॉमन निकाल दिया टू रूट टू को, आपने टू रूट टू को कॉमन निकाल दिया, ठीक है। तो आपके पास अंदर क्या बच गया, वन प्लस रूट थ्री बच गया। जब आपके पास वन प्लस रूट थ्री बच गया तो आपने देखा कि मेरे को तो इसको भी वैनिश करना पड़ेगा, ठीक है। इसको वैनिश करने के लिए आपने क्या करा, इसको ऐसे लिख दिया। आपके पास ये था ना वन प्लस रूट थ्री, उसको आप ऐसे भी लिख सकते हो रूट थ्री प्लस वन, दोनों है तो सेम ही ना, ठीक है। मैंने आगे पीछे करा, वैसे भी पॉजिटिव का साइन है, ठीक है। तो मैंने इसको कैसे लिख दिया, मैंने इसको लिख दिया रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। ये वाला यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैंने क्या करा, मैंने इसको रैशनलाइज करा। क्या करा, मैंने इसको रैशनलाइज करा। क्यों करा, बहुत बच्चों के माइंड में ये क्वेश्चन होगा बेटा, इसलिए करा है ताकि आपका आंसर जो है वो और ज़्यादा एक्यूरेट आ सके, ठीक है। ओके, अब आपने क्या करा, जब आपका नीचे का पॉजिटिव था, आपके पास नीचे क्या था रूट थ्री प्लस वन था, तो ऊपर जाकर क्या हो जाएगी वो टर्म नेगेटिव की हो जाएगी। ऊपर भी आपने मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो नीचे आपका ये क्या बना, रूट टू एंड टू ऐसा ही रह जाएगा। अब आपने देखा एक आपका पॉजिटिव है, ठीक है, एक आपका क्या है नेगेटिव है, एंड इसका भी मैंने बहुत बार फॉर्मूला बता रखा है, that is your a square minus b square, ठीक है। अब आपका यहाँ पर ए क्या है, आपका यहाँ पर ए है रूट थ्री, आपका बी क्या है, आपका बी है वन, ठीक है। आपने यहाँ पर पुट करा, रूट थ्री का स्क्वायर आ गया, आपने वन का स्क्वायर करा तो वो वन ही आ जाएगा, ठीक है। देन आपके पास क्या बचा, अगेन वही चीज़ बची आपके पास कि रूट ए को जब मैं रूट ए के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ that is equal to a, ठीक है। उसी तरीके से जब मैंने रूट थ्री का स्क्वायर करा that is equal to three, three आ गया मेरे पास। एंड जब आप थ्री में से वन को माइनस करोगे तो आपके पास क्या बच जाएगा, आपके पास बच जाएगा टू, ठीक है। ओके, इसके बाद वाला स्टेप और है, आप देखिए आपने क्या करा है, आपने अब करा है रूट टू के साथ इसको, आपने रूट टू के साथ ऊपर मल्टीप्लाई एंड नीचे मल्टीप्लाई, मतलब आप उसके साथ क्या करा है, आपने उसके साथ रैशनलाइज करा है। रीज़न ये है ताकि आपका आंसर और ज़्यादा एक्यूरेट आ सके, ठीक है, डिनोमिनेटर में आपका कोई भी रूट ना रह पाए। ओके, अब आपने क्या करा, आपने रूट टू के साथ इसको ऊपर भी मल्टीप्लाई करा, नीचे भी मल्टीप्लाई करा। जब आप फोर को मल्टीप्लाई करते हो रूट टू के स्क्वायर के साथ, ठीक है, फोर मल्टीप्लाई क्या आ जाता है, देन टू एंड फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। जो आपका एट होगा उसको आपने कहाँ पर लिख दिया, उसको आपने लिख दिया यहाँ पर, गॉट इट।
अब आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करा, आपने नेक्स्ट स्टेप करा कि इन दोनों ब्रैकेट्स को आपने पहले सॉल्व करा, ठीक है। आपका क्या आ गया, रूट थ्री का स्क्वायर आ गया माइनस आपका रूट थ्री आ गया। जो ये वाला आपका रूट टू है उसको आप ऐसे ही रहने दोगे, उसको आपने ज़रा भी हिलाना नहीं है, ठीक है। देन आपने क्या करा, रूट थ्री का आपने स्क्वायर करा तो वो क्या आ गया, थ्री, रूट थ्री तो ऐसा ही रह जाएगा, साथ में आपका क्या आ रहा है रूट टू, एंड नीचे क्या है आपका एट है, ठीक है। अब आपने अगेन ब्रैकेट को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। जब आपने थ्री को रूट टू के साथ मल्टीप्लाई करा वो तो वही रह जाएगा, जब आपने रूट थ्री को मल्टीप्लाई करा रूट टू के साथ तो वो आपका क्या आ जाएगा, three into two that is equal to आपका सिक्स, ठीक है। And this is your required answer, क्योंकि अब आपका जो डिनोमिनेटर है उसमें किसी भी तरह का कोई भी आपका स्क्वायर रूट वाला नंबर नहीं है, ठीक है। अब हम करते हैं इसका पार्ट नंबर फिफ्थ। देखिए ये भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। फाइव आपके पास दे रखा है कोसेकेंड स्क्वायर सिक्सटी प्लस आपका four secant square thirty minus आपका tan square forty five degree by आपको डिवाइड में दे रखा है क्या, sine square thirty degree plus आपका कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री। आपने क्या करा, जो भी टेबल में से वैल्यूज़ थी जो आपने लर्न करके रखी थी आपने डायरेक्ट की डायरेक्ट लिख दी, ठीक है, ताकि आपका जो सम है वो और ज़्यादा क्या हो जाए, ईजी हो जाए, ठीक है। इसको लिखने के बाद आपने क्या करना है, इसको लिखने के बाद आपने सारी की सारी वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट कर देना है स्टेटमेंट में, ठीक है। स्टेटमेंट में आपने सारी की सारी वैल्यूज़ को बेटा क्या कर दिया, सब्सटीट्यूट कर दिया। यहाँ पर आपने सारी की सारी वैल्यूज़ लिख दी। अब सीधा का कॉन्सेप्ट है, वन बाई टू का स्क्वायर करोगे तो वन बाई फोर आ जाएगा आपका, ठीक है। जब आपने देन क्या करा, एक और आपका स्क्वायर की वैल्यू है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। अब आपके पास जैसे है टू रूट थ्री का स्क्वायर है, ठीक है, मतलब अब टू जो है वो ऊपर भी दो बार मल्टीप्लाई होगा, जो आपका रूट थ्री है वो नीचे भी दो बार मल्टीप्लाई होगा, तो आपके पास क्या बच जाएगा, फोर बाई थ्री बच जाएगा, ठीक है। उसको आपने कहाँ पर लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया। एक आपके पास और स्क्वायर वाली चीज़ है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। वो आपके पास है रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर, ये है आपके पास, तो वो क्या बचेगा, root three into root three बच गया, नीचे आपके पास क्या बचा, टू इंटू टू बच गया, ठीक है। मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, थ्री बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। वो आपने कहाँ पर लिख दिया, डिनोमिनेटर में लिख दिया। लिखने के बाद आपने क्या करा है, जो चीज़ आपकी मल्टीप्लाई हो रही है, जैसे ये फाइव बाई फोर हो रहा है, ये आपका सिक्सटीन बाई थ्री हो रहा है, ये आपका माइनस वन हो रहा है, एंड वन में जब आप थ्री को ऐड करते हो तो वो आपका क्या बन जाता है, फोर, ठीक है। अब आपने एक चीज़ का ध्यान रखा कि जो फोर बाई फोर है उसकी तो डायरेक्ट कटिंग हो रही है, है ना, तो वो सीधा क्या आ गया, वन आ गया। अब इसका आपका एलसीएम क्या बन जाएगा, फोर एंड थ्री का आपका ट्वेल्व बन जाएगा। जहाँ पर नहीं वैल्यूज़ है, जैसे आपने फिर इसको सॉल्व ऐसे करना होता है ना, five by four into twelve, तो कटिंग करा तो अपने पास क्या आ गया, फाइव इंटू थ्री आ गया, ठीक है। फिर आपने सिक्सटीन बाई थ्री के साथ करी ट्वेल्व की, आपने सिक्सटीन बाई थ्री के साथ कटिंग करी किसकी, ट्वेल्व की, तो वो आपके पास क्या आ गया, सिक्सटीन इंटू फोर आ गया, ठीक है। एंड वन के साथ तो पूरा आपका ट्वेल्व मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैंने इतनी डिटेल में बता रखा है ताकि आपका एक भी जो स्टेप है ना, जिसको कहते हैं, वो कहीं भी आपकी कन्फ्यूज़न ना रह पाए, ठीक है। मैंने आपके पास आ गया fifteen plus sixty four minus twelve, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास सिक्सटी सेवन बाई आपका ट्वेल्व, ठीक है। बेसिकली ओके, सो अब हम करते हैं आपका सम नंबर टू, ठीक है। ये भी सम काफ़ी आपका ईजी है। आपको क्या दे रखा है फर्स्ट पार्ट में, Two tan thirty degree by आपका one plus tan square thirty degree है, ठीक है। सीधी सी बात है, आपको स्टेटमेंट में दिख रहा है सिर्फ आपकी किसकी बात हो रही है, सिर्फ बात हो रही है ये आपकी टेन थर्टी डिग्री की, ठीक है। जब टेन थर्टी डिग्री की बात हो रही है तो इट मीन्स डायरेक्ट हमें पता है कि that is equal to one by root three. सारी की सारी वैल्यूज़ को आपने क्या करा है, सारी की सारी वैल्यूज़ को आपने यहाँ पर क्या कर दिया है, पुट कर दिया है। जब आपने टू को मल्टीप्लाई करा वन बाई रूट थ्री के साथ तो आपके पास क्या बचा, वो आपके पास बचा टू बाई रूट थ्री बचा, ठीक है। जब आपने वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर करा तो वो आपके पास क्या बचा, वो आपके पास बचा सीधा वन बाई थ्री बच गया, ठीक है। सारी की सारी वैल्यूज़ को आपने नीचे लिख दिया। लिखने के बाद आपने क्या करा, लिखने के बाद आपने ले लिया इनका एलसीएम, ठीक है। क्योंकि वन बाई जब मैं रूट थ्री का बेटा स्क्वायर करती हूँ तो वो मेरे पास कितना आता है, वो तो मेरे पास वन बाई थ्री आता है, उसको मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब मेरे पास one plus one by three है तो ये इधर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा हमारे पास one plus three by three, so that is equal to आपका फोर बाई थ्री। उस फोर बाई थ्री को मैंने लिखा हुआ है आपके नेक्स्ट वाले पेज के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पर ऊपर जाकर थ्री बाई फोर हो गया, आपको भी पता है इस चीज़ का, बिकॉज वो चीज़ जाकर ऊपर रेसिप्रोकल हो जाती है, ठीक है। अब देखिए देन आपने क्या करा, देन आपके पास मिला टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आ जाएगा, नीचे आपका क्या बचा फोर रूट थ्री बच गया, ठीक है। देन आपको क्या मैंने बोला हुआ दोबारा से कि आपने रूट थ्री या कुछ भी नीचे होता है रैशनलाइज कर देना होता है उसको, आपने करा रूट थ्री आ गया ऊपर भी नीचे भी, आपके पास ऊपर बचा सिक्स रूट थ्री, नीचे के बचा फोर रूट थ्री का आपका होल स्क्वायर, तो ऊपर क्या आ गया पास सिक्स रूट थ्री आ गया, नीचे क्या आ गया फोर इंटू आपका थ्री आ गया। अब आपने देन देखा कि कुछ कट हो रहा है या नहीं हो रहा है, यहाँ पर आपने देखा येस कटिंग हो रही है, ठीक है। तो कटिंग कर दीजिए, उसमें कोई बात नहीं। अगर आपने नहीं करनी है तो आप इसका ईजी वे भी कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर आपको बता रखा है क्या है वो। नीचे आपके पास ट्वेल्व बच गया तो वो सीधी की सीधी कटिंग होती है ना सिक्स बाई ट्वेल्व की, ठीक है, तो उसकी आपने कर दी। सो, उसकी जब आपने कटिंग करी तो वो आपके पास कितना आता है, वो आपके पास आ जाएगा वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा आना है one by root three by four नहीं आना है, टू आना है। मैंने करेक्ट कर दिया है, फिर से मैं करेक्ट कर देती हूँ इसको सिंपल वे में यहाँ पर, that is equal to root three by two आएगा आपका, ठीक है। That is equal to sine sixty, क्योंकि साइन सिक्सटी की तो वैल्यू ही क्या होती है आपके पास root three by two, by mistake मेरे से नीचे फोर लिखा गया है, ठीक है। सो ये आपका सॉल्व हो चुका है। अब मैं आपको करवाती हूँ इसका next part. So next part देखिए आपका सेकंड पार्ट क्या है। सेकंड पार्ट में आपको दे रखा है, ये बहुत ही ईजी है, एक ही आप देख सकते हो स्लाइड में ये सॉल्व हो चुका है। क्या है देखिए, one minus tan square forty five है, नीचे one plus tan square forty five है। अब बेटा टेन फोर्टी फाइव की तो वैल्यू ही क्या है, वन है। वन में से वन सब्ट्रैक्ट करोगे, वन में से वन ऐड करोगे, वन में से वन चला गया तो जीरो आ गया, नीचे क्या आ गया टू, तो वो आएगा तो जीरो के इक्वल ही ना, ठीक है। इसी के साथ आपका सेकंड पार्ट भी फिनिश हो गया है। अब देन आपका आता है फोर्थ पार्ट। थर्ड वाला मैंने नहीं करवा रखा है बिकॉज वो आपके लिए होमवर्क है, ट्राई करके देखिएगा, नहीं पता चलेगा तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। अलग से उसकी वीडियो बना दूंगी जो भी आपके डाउट्स होंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या है, आपके पास है टू टेन थर्टी डिग्री है, one minus tan square thirty degree है। अब आपको इतना तो पता चल ही गया है जब जहाँ तक आपने टेबल को लर्न करा है कि टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई रूट थ्री होती है। वो आपने वैल्यू को यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दिया। जब आपने वन बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर करा, जब आपने वन बाई रूट थ्री का क्या करा बेटा, होल स्क्वायर करा, That is equal to आपका वन बाई थ्री, ठीक है। देन आपने क्या करा, एलसीएम ले लिया। एलसीएम लेने के बाद आपके पास मैंने पूरे के पूरे स्टेप्स आपको सॉल्व करके बता रखे हैं। यहाँ पर पहुँच गए आप, थ्री में से वन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो टू बाई थ्री आ जाएगा, ऊपर जाकर ये बन जाएगा थ्री बाई टू, ठीक है। देन आपने देखा कि टू के साथ टू कैंसिल हो रहा है, आपके पास क्या बच रहा है, ओनली थ्री रूट थ्री। आपने अगेन रूट थ्री के साथ इसको मल्टीप्लाई करा, उसके साथ ही डिवाइड करा। रीज़न ये है बिकॉज हमें नीचे नहीं चाहिए डिनोमिनेटर में कुछ भी ऐसा, ठीक है। तो आपके पास ऊपर बचा थ्री रूट थ्री है, नीचे भी क्या बचा थ्री, थ्री के साथ थ्री कैंसिल, तो बचा क्या, ओनली आपका रूट थ्री। और रूट थ्री कहाँ पर आता है, टैन में सिक्सटी डिग्री में आता है, ठीक है। अब सम नंबर थर्ड देखिए, ये कैसा है आपका सम, ध्यान से देखिएगा। If tan A plus B equal to root three, अगर टेन ए प्लस बी की वैल्यू रूट थ्री है, टेन ए माइनस बी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री है, तो आपको क्या निकालना है, आपको ए निकालना है, आपको बी निकालना है। बड़ा ही ईजी सम ये होने वाला है। सोल्यूशन देखिए कैसे करना, ठीक है। बहुत ही मैंने ईजी वे में बता रखा है, जैसे आपको पेपर में लिख कर आना है। अब देखिए टेन ए प्लस बी आपको दे रखा है रूट थ्री के इक्वल। आपको इतना पता है कि रूट थ्री टेन में कहाँ पर आता है, टेन सिक्सटी में आता है, क्योंकि जो टेन सिक्सटी है वो आपका किसके इक्वल होता है, वो आपका इक्वल होता है रूट थ्री के, ठीक है। तो आपने यहाँ पर लिख दिया, क्यों लिखा, रीज़न ये है बेटा बिकॉज हम चाहते हैं कि हमारे पास ए प्लस बी की फॉर्म में आए, हम टेन नहीं चाहते हैं, ठीक है। हम चाहते हैं कि टेन के साथ टेन कैंसिल हो जाए, इसीलिए हमने उसको टेन की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। तो आपके पास ए प्लस बी किसकी इक्वल आ गई, सिक्सटी डिग्री की इक्वल आ गई। देन आपके पास दूसरी क्वेश्चन दे रखी थी tan A minus B equal to one by root three. अब जो वन बाई रूट थ्री होता है वो टेन में कहाँ पर आता है, टेन थर्टी डिग्री में आता है। अब टेन के साथ टेन अगेन कैंसिल हो गया तो क्या बचा, A minus B equal to thirty degree. दो इक्वेशंस बन गई हैं, कोई भी मेथड लगाकर सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। मैंने एलिमिनेशन मेथड लगाया और मैंने देखा कि एक साइन पॉजिटिव है, एक साइन नेगेटिव है, तो वो कैंसिल हो गया। क्या बचा मेरे पास, two A equal to ninety degree, और ए की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, फोर्टी फाइव डिग्री आ गई। फोर्टी फाइव आ गई तो मैंने ए की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट कर दिया। मैंने जैसे फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दिया, ए प्लस बी जो हमारा कितना था सिक्सटी डिग्री, पीछे हमने निकाला ए की वैल्यू कितनी थी फोर्टी फाइव डिग्री, फोर्टी फाइव को पुट करा plus B equal to sixty degree, so B की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास फिफ्टीन डिग्री आ गई है। तो इसी के साथ मैंने आपको कंप्लीट 8.2 एक्सरसाइज करवा दी है। नेक्स्ट पार्ट जो मैं आपके लिए लेकर आऊँगी उसमें मैं आपको 8.3 एक्सरसाइज भी कवर करवाऊंगी, ठीक है। एंड जो भी उसके इंपॉर्टेंट सम्स होंगे वो भी मैं आपको कवर अप करवाऊंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आपको लाइक शेयर करना है, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you.